हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि पटवारी का रिजल्ट कब आने वाला है और साथ ही इसके बारे में और भी एक ताज़ा अपडेट मिली है उसके बारे में भी बताऊंगा। तो दोस्तों इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ज़रूर देखें ताकि आपको इस बारे में पूरी जानकारी मिल सके और साथ ही आपको ये भी पता चले कि आपका रिजल्ट कब आने वाला है। दोस्तों इसके बारे में बताने से पहले यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ ही इस वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। साथियों आपका भी ज़्यादा समय न गंवाते हुए सबसे पहले हम अपडेट की ओर चलते हैं। दोस्तों राधे मीना ने ट्वीट कर बताया कि बहुत ही जल्द पटवार परिणाम का समीक्षा मीटिंग द्वारा प्राप्त होते ही राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड आगे की प्रक्रिया राजस्थान कोर्ट के फैसले को निर्णयाधीन करते हुए आगे की कार्रवाई शुरू करेगा। बोर्ड लगातार कार्मिक विभाग के मार्गदर्शन में यह कर रहा है। मतलब कि दोस्तों हाईकोर्ट के आदेश के बाद आपका रिजल्ट कभी भी जारी हो सकता है और इसके लिए आपकी प्रक्रिया अभी भी चल रही है। और दोस्तों इसी के साथ राधे मीना का एक और ट्वीट आया है कि आपका रिजल्ट कब आने वाला है। दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं टाइप किए गए डिस्कशन की रिस्पॉन्स शीट तैयार हो चुकी है। अब परिणाम जारी करने में ज़्यादा समय नहीं लगने वाला है और हो सकता है कल शुक्रवार को या सोमवार को परिणाम जारी हो जाएगा, परंतु भर्ती में पद बढ़वाने के लिए सभी को साथ देते हुए अंतिम परिणाम से पहले पद जुड़वाने का प्रयास करना होगा। यानी कि दोस्तों आपका रिजल्ट सोमवार को आने की पूरी की पूरी संभावना है। और दोस्तों साथ ही उन्होंने यह भी कहा है कि जो पद बढ़वाने के लिए भी सभी को साथ देना होगा, तो इसके साथ उनको दो चार दिन का वक्त और भी लग सकता है। यानी कि दोस्तों देखें तो आपके पद लगभग दो सौ बयालीस बनने की पूरी की पूरी संभावना है। इसी के बाद आपका रिजल्ट जारी किया जाएगा। इन्होंने कहा है कि लगभग पाँच हज़ार छः सौ बीस दो गुनों के हिसाब से ग्यारह हज़ार दो सौ चालीस अभ्यर्थियों का परिणाम जारी करने के किया गया है और इसमें कहा गया है कि दो चार दिन और लेट हो जाए, परंतु दो सौ बयालीस पद को शामिल करते हुए जारी रखने की मांग की गई है। दोस्तों आप इसकी चिंता मत कीजिए कि आपका रिजल्ट थोड़ा लेट हो रहा है, लेकिन दोस्तों थोड़ा सा अगर लेट होगा तो लेट होगा, लेकिन उसके बाद आपके दो सौ बयालीस पद और बढ़ जाएंगे, जिससे कि आपको भी फ़ायदा मिलेगा। इसी के साथ दोस्तों आपका पटवार रिवाइज रिजल्ट 99% आने की पूरी की पूरी संभावना है। यानी कि दोस्तों आप मान के चलिए कि आपका रिवाइज रिजल्ट आएगा ही आएगा। और दोस्तों इसी के साथ आप लोग देख सकते हैं तीन प्रश्न पहले आंसर की में सही थे, फोर्थ शिफ्ट वालों का जो अंक कम हुआ था रिजल्ट के बाद उनके अंक बढ़ जाएंगे। दोस्तों आपको पता होगा जो तीन प्रश्न में गड़बड़ चल रही थी, तो जो चौथी शिफ्ट वालों के नंबर कम हुए थे, तो रिजल्ट वापस आएगा तब उन, उनके नंबर बढ़ जाएंगे। इसी के साथ दोस्तों आप लोग देख सकते हैं कि पहली शिफ्ट में तीन हज़ार छः सौ चौरासी अभ्यर्थियों को पास किया गया था, तो वहीं चौथी शिफ्ट में केवल बारह सौ पिचहत्तर अभ्यर्थियों को पास किया गया था, जिसमें बहुत ही अंतर देखने को मिला था। दोस्तों आपको यहाँ पर स्पष्ट रूप से देख सकते हैं कि यहाँ पे इनको बहुत सारा अंतर देखने को मिल रहा है, तो आपका रिवाइज रिजल्ट आएगा। दोस्तों यहाँ पर बहुत अंतर देखने को मिल रहा है। कहने का मतलब दोस्तों ये नहीं है कि चौथी शिफ्ट वालों ने मेहनत नहीं की थी, इसमें भी बहुत से बच्चे थे जिन्होंने बहुत सारी मेहनत की थी, लेकिन उनके उतने मार्क्स नहीं आए क्योंकि ये सब नॉर्मलाइजेशन के कारण हुआ था। और दोस्तों इसी के साथ यदि आपके डीवी के बारे में बात की जाए कि आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको कब बुलाया जाएगा, तो दोस्तों आपको लगभग चौदह फरवरी के आसपास बुलाया जाएगा और इसके बाद ही आपको सब कुछ जानकारी बताई जाएगी।
दोस्तों आप मेरी आधी बात को मत सुनिए, जो 14 फरवरी है तो इसका मतलब आप ये मत समझिए कि 14 फरवरी को ही हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों जो भी कुछ कहा गया था वो सब कुछ टाइम पर नहीं हुआ। यानी कि दोस्तों आपके ये बहुत आगे डीवी के बारे में प्रोसेस जाने वाला है। तो दोस्तों आप अपने डॉक्यूमेंट को तैयार रखिए, आपको कभी भी बुलाया जा सकता है। दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और साथ ही यदि आपको कोई प्रॉब्लम है या किसी के बारे में कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, हम आपके कमेंट ज़रूर पढ़ते हैं और साथ ही आपके उत्तर भी देते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी इसके बारे में भी हमें बताना, और साथ ही यदि दोस्तों आप इस चैनल पर पहली बार आए थे तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही बेल नोटिफिकेशन को ऑन पे सेट कर देना ताकि आपको आने वाली जानकारी मिलेगी सबसे पहले।